शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें कि आप अपिस्टाइब कर दो अपिस्टाइब कर दो अपिस्टाइब कर दो एक अपने जो देखा वही आपने सच्मान लिया अपने जानने की कोशिश भी नहीं की वहाँ पैसल में अखिर हुआ क्या था सब्सक्राइब कर दो अपिस्टाइब कर दो अपिस्टाइब की बनी हो जिस पहन के लिए तुमने अपनी जान दाओ पे लगा दी सब्सक्राइब कोई शिकायत नहीं है कि कीरती ने मुझे कुछ नहीं का यह परिशानी पूरे परिवार की थी और अब जब सब खुश है तो तो मेरी संतुष्टी भी इस ही में है तुम्हें मेरी बातों का भी बुरा नहीं लगता यह ना मतलब है कि कुछ तीनों से मने तुम्हारे सा इतनी बत्तमी जी से बात की मैं जानती हूं कि आप यह सब कुछ बेवजा नहीं कर रहे हैं तो मैं मेरे मतलब है कि क्या बात है अब है अकर मैंने कोई गलती कर दिये तो मुझे बताईये ना मैं आपके सवालों के उल्जनों को सुल्जाना चाहती हूं मेरे मन में कुछ सवाल अशा था और मैं उन सारे सवालों का जवाब देना चाहती हूं आज नहीं कल जब सब मंदिर से ज़ जायें के तब तब हम बात करें गे खास बात के लिए कास महौल चाहिए होता है कल में दिल खुलकर सारी बाते करूँ हoh तink है एक ईका मैं कल का इंतजार करोगी के तहें सब ठीक हो जाएगा हाँ अभे, मैं भी यही चाहती हूँ कि हमारे बीच सब खीक रहे और इन तुनों में खुल के बात कर लिए तो मेरे प्लान का क्या इतनी मुश्किल से शक्का बीच डाला इन दोने के बीच नहीं, मेरे रहते हैं इनकी ये दूरियां कभी कब नहीं हो सकती है अबिचस्प सबूर बैस्टोम के शुचा बात समस्याइव. कम अचछ पोलोगे पर उ अभाड मुला है, मुझछा हम का कले अटनारी था के अच्छा काम मिल्गें दमाडलिंग का मुझा एक याख मिलेंगे, और उस ब्यूटी ब्रैंड के साथ हम जुड जाएंगे प्यूटी ब्रेंड? किरती यह सब.. वरुण जी, पहले आप हमारी पूरी बास सुगे बहुत अच्छा काम है और इस ब्रेंड की ना मैं अखेली मॉडल रहूंगी इतना नाम होगा हमारा हमारा सुंदर सा चेहरा हर जगा छप जाएगा एक बाव मैंना कर दिया नखिरती अब ध्यान से सुन लो ऐसी कोई बेवोकूफी तुम नहीं करोगी सब्जी? पर क्यों नहीं करें हम वरुण जी हलो? बिना वजय बताए और बिना हमारी पूरी बास सुने हुए वरुण जी ने पून कैसे करें हम चंपी कुछ करना चाते हैं सब हमें सिर्फ ना ही कहते हैं जैसे हमारी जंदीकी पे न हमारा कोई हकी नहीं है माडम, खल की फोटो शूट की पुरी तयारी हो गई है एड्रेस और टाइम हम आपको भेज रहे है आपको इंतितार रहेगा कैसे जाए हम वरुन जी ने तो मना कर दिया कुछ ना कुछ तो करना होगा कल शृदा से साफ सारी बाते ही कल लोगा हमारे बीच कुछ तनाव नहीं रहना चाहिए फिर सब ठीक होजाएगा इतनी नाद को पत्तर को न भेंगे रहे हैं जानता हूँ घर में मुश्किल हो रही होगी लेकि मेरा फोन तो उठालो इक बार मुझसे बात करो कर मुझसे मिलने आजाओ मैं इंतजार करोंगा जानता हूँ घर में मुश्किल हो रही होगी लेकि मेरा फोन तो उठालो इक बार मुझसे बात करो कर मुझसे मिलने आजाओ मैं इंतजार करोंगा झाल झाल क Ecuador में उटालो दोGS लेकिन मेरा फोन तो उठालो एक बार एक बार मुझसे बात तो करलो कल मुझसे मिलने आ जाओ में मैं मैं इंतसार करोंगा तुम्हारा ये जिट्ठिया अपर किसने डाली इप अबे, ये जिट्टियां पर किसने डाली, पॉन है ये? मुझे क्या बताओ, तुम्ही फोन आ रहे हूंगे? कैसी बाते कर रहे हैं आप? बला मुझे कोई फोन क्यों करेगा? और मुझे तो कोई फोन आया भी नहीं है? लीजे, मेरा फोन आप खुदी देख लीजे ये चिट्थी यहाँ पर किसने डाली? होगा कोई श्रधा! जी ममी जी मैं बस अभी ममी जी से मिलकर आती हूँ जी मैं अजीव है याँ अगे श्रधा को इस चिट्धी के वारे पता होता हूँ तो मुझसे तूहीं न पुझती याँ यह सवाल है कि खतम ही नहीं हो ले मुझे किसी भी किमों पे शाम तब इस किसे को खतम करना ही होगा आज शाम को नहीं आज मैं कुनाल से नहीं मिल सकती क्योंकि उससे मिलना मतलब अपने पैरों पर खुद कुलाडी मारना होगा और शादा भाभी नेना मुझे उससे मिलने के लिए मना किया है कि अगर मैं कुनाल से मिली तो घर में हमारे बारे में सब को सच बता देंगी तुझे पता है कल तो तो उन्होंने मुझे कुनाल से फोन पर बात करते हैं पकड़ डिया होता पाल बाल बची मैं आर्टी तू ना बहुत जादा सोच रही है और शादा को समालने के लिए मैं हूँ ना तू जा और बस अराम से मिल कुनाल से यार सोनिय मुझे तो कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है आर्टी तू देख यही वक्त है यह सब करने का ठीक है तू तू जा अराम से उसे खड़िदारी करवा तभी तो पता लगेगा ना कि तेरा अमीर बॉइफ्रेंड कितना प्यार नियुचावर करता तेरे उपर एक से कि पकड़ यहां डएर टू इस पार हमें यह साथ में पकड़ लिया ना तो नहीं पचूंगी तू इधनी क्यों भी रही है जब मैं हुद कि मिन हून तो तो सच में श्रस्टी हम्राबी को समाल लेगी हार प्क दॉड़िं नहीं रिडे मुका मैं तेरी मुद्श रही को समा जल्दी आओ भाई, आई ममी जी, इतना अधूल, ए भगवान ये चाले तो देखो, क्या हालत हो गई है इस कम्रे की भाई, इतने दिनों से कोई आया नहीं है, तो सफाई भी नहीं हुई है, देख रही हूँ तुम क्या हालत है इस कम्रे की, आप फिक्र मत कीजे ममी जी, मैं साफ कर देती हूँ, ये भगवान, शर्दा, शर्दा तुम ना बाहर की सामों को छोड़ो और जड़ा भर की कामों में तेहां दिया करो, अरे तुम्हारे समाज सेवा के चक्कर में, घर में कच्डाय कठा हो रहा है, अरे ऐसे में कैसे पधारेंगी लक्ष्मी जी हाँ, बत और वैसे भी, हमने अनुझ जी से कह दिया है, कि नए साल में इस घर की सफाई तुम ही करोगी, तो एक काम करो, आज शाम से ही श्री गनेश करो, वो भी इसी कमरे से, ठीक है? अमी जी, आज शाम से, हाँ, तो और क्या? अच्छा, मतलब तुम्हारा कैलेंडर इतना भरा हुआ है, कि रोज का हिसाब लेने के लिए, हमें तुम्हारी अनुमत ही लेनी पड़ेगी? नहीं, ममी जी, मेरा भू मतलब नहीं था, मैं कर लोगी, और नए साल के आने से पहले पहले, आपको सारे कमरे साफ मिल जाएंगे, हम, ठीक है, और शादा, हम समझ सकते हैं कि इर्थी को लेकर जो भी फर्ज है तुम्हारे बड़ी वहन के, लेकन एक बात मतूला, कि तुम इस घर की बहू और अभे की पतनी हो, और तुम ना यहां रहती हो, नीचे नहीं, कहीं वहां के रिष्टे सुलजाते सुलजाते, यहां के रिष्टे ना उलज जाएं उलज गेम आपके साथ इस रिष्टे में आपकी बीवी बनके अपनी मर्जी से बिना आपसे पूछे हम कुछ नहीं कर सकते एक फोटो शूट कराने का मन है हमारा लेकिन आप नहीं चाहते इसलिए हम नहीं कर सकते बिना किसी वज़े के लेकिन वर्वन जी आपको क्या लगता है आप हमें रोकेंगे तो हमारे सारे राष्टे बंद हो जाएंगे आप हमें अभी तक जानते नहीं हैं नेना भाबी, नेना भाबी आप यहां आराम से बैठ कर पुजा की थाल सजा रही है और वहां पूरे कानपुर पे पता नहीं हमारा घर कौन से तरीके से सज रहा है तू क्या हुआ, क्या भूल रही हैं? पूले को बचा क्या है, अब भाबी, लीजिए, बेखिये, खुदी अपनी आखों से जी, यह कैसी तस्वीर हैं? हमें नहीं देखनी भाबी, अपनी आख पर पट्टी बानने से पूरा कानपुर अंधा नहीं हो जाएगा और यह लड़की भी कमाल है, उसे जरा भी शर्म नहीं है उसे पता है के हर रोज उसकी वज़े से कोई ना कोई इस घर में कांड होता है लेकिन मजाल है, के सरासी उसमें शर्म हो, नहीं हर रोज उसको करना होता है नया कांड किर्टी से न, पश्चात आपकी उमीदों में पहले ही नहीं थी, किन अब ये सब, जी, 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 भावी, देखी, लोग नहीं फोटो देखकर क्या-क्या लिख रहे, देखी, पढ़कर सुनाते हम आपको, तुम इतनी सुन्दर हो, कभी आओ हवेली पर, उसन है सुहाना, कीजे, किर्टी को तो हम सभालेंगे, अच्छा, आपर उन को फोन कर रही है, अच्छा, कीजे, अब हम भी देखते, कि उसकी बड़ी बहन, अपनी ये बिगडल चुटकी को, न, कैसे बचाती है, सुनिया, मुझे ओफिस के लिएना बहुत देर हो रही है, मैं तुम से शाम को आकल बात करती हूँ, अच्छा, अब मुझे लगता है कि तुम्हें ये बताना ही ठीक रहेगा, क्यों, क्या हो गया, आरती के लक्षन मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहे है, तुम खुदी क्या लिखा है, आज शाम पांच बजे मिलते हैं हमेशा जहां मिलते थे, अरे, वो तो शाम पांच बजे अपनी दोस अरिका से मिलने जा रही है, तो इसमें क्या गलत है, शदा वही तो मैं तुम्हें बताना चाहरी हूँ कि, अच्छा, रो, तुम खुदी सुनो, अब मेरी जान, मिल रहे हैं हम को, हलो अर्थी, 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 मेरी फ्रेंड हैना सारी का, उसे का फोन था, उसे मुझ से नोस चाहिए थे तो बस इसी लिए, तेख रही हूँ, वो कैसे तुमसे और घरवालों से जूट बोल रही है, मैं उसे आज आकर बात करती ह बोले, ऐसा क्या ज़रूरी बात करना थे क्या आप लोग को यहां आ बढ़ा, बादी की आखे शर्म से जुक गई है, तो वो गुस्से में नहीं बोल पाएगी, तो हम बताते हैं, बताते नहीं है, तुम्होरी कड़तू ते दिखाते हैं, हरी यह क्या हो गया, इसका पना कह नहीं चला गया, हम क्यों नहीं देख पा रहे हैं, क्या हुआ बोल जी, हमे न आपसे यही उमीद थी, कि आप हमारा वीडियो दिन भर देख देख के, हमारी बुराया सब के पास करती हैं, इसलिए हमने आपको ब्लॉक कर दिया, क्या, आप सब को हमारे खिला भड़काती है तो यह मौका हमने आपसे छील लिया, देख रहे हैं भाबी, इसकी बेशर भी आप इसको नहीं छोड़े हैं, रितू, अब शांत हो रहे हैं, कीरती, आप अपनी हरकते खुद भी देख समझ पाती हैं या नहीं, इतनी बेहुदा हरकत आप कैसे कर सकती हैं, अब सिफ कान प करेंगी, इसलिए ना भुआ जी, हम घर छोड़कर यहां एते वरुन जी के साथ, ताकिम खुशी सजी पाइपर नहीं, हमारे घर के मामलों में, आप लोगों को अपनी टांग डालनी हैं, बिल्कुल चुप, आप को वरुन ने मना किया था या नहीं यह सब करने से, जूट हमानी हार खोते-खोते बच गया, लेकिन उसके बाद भी आप कोई कसर नहीं छोड़ती, हर रोज एक नया तमाशा करने के लिए, और आप हमको शान्ती से, हलो, हमारे, ने, वो अचानक से एक बेकार सा अणंगा आ गया था हमारे घर पे, पर आप सब ठीक हमारे पे, देख यह हमारे बेटे का घर है, और यहां से जाने के लिए, वो खुद भी हमें कभी नहीं कह सकते, तो जब तक आपके बेटे यहां नहीं है, इस घर के फैसले हम लेते, उस पे हमारा हक है, तो अभी आप दोनों यहां से निकलिए, आने दीजिए वरुन को, अब आपका फैस्त आप लोग आने की तकलीफ मत करियेगा, अब शद्धा रुको, मुझे लगता है कि अभी बात करने का कोई मतलब नहीं बनता, क्योंकि वो अभी दस जूट और बोलेगी, ओफो, ये फोन तुम्हारे पास है, मैं कबसे अपने कमरे में डून रही हूँ, एक को ना चान के न थक थी मैं, लोग फोन दो मेरा, हाँ, वो तुम्हारा और हमारा फोन एक जैसा लगता है, तो शयद गलती से उठा लिया होगा, मैं जारी पॉलिज वन्हा लेट हो जाओंगी मैं, आर्थी, हाँ, क्या हुआ, तु आज शाम को मंदिर चल रही है ना हमारे सार, ये कैसा सव वाला सोनिया, और मुझे मंदिर चानी के क्या सुरत है, और तुम्हे तो पता है ना, आज मैं वैसे भी, मैं तो एक्स्रा क्लास प्ली जा रही हूँ, पेरी एक्स्रा क्लास है ना, अज कॉलेज में, पर तुझे तो पता है ना, आज घरवालों के लिए कितना बड़ा देन तो आज क्लास छोड़ दे ना, मेरी बहुत इंपोरेंट एक्स्रा क्लास है, तो मैं नहीं छोड़ सकती हूँ, तुम्हें पता तो है, मैं लेट हो जाओँगी, मैं जा रहे हूँ, अब, देख रहे हो ना, अब तो वो मेरी भी नहीं सुनती है, मैं कैसे समझाँ उसको कि वो गल्ती कर रही है, मुझे तो बहुत डर लग रहा है, शद्धा कि कहीं उसके साथ कुछ गलत ना हो जाए, मुझे लगता है तो मैं ही उसके ओपर नजर रखनी पड़ेगी, तुम क्यों नहीं करती, तुम खुद जाके उस लड़के से बात करो ना, शद्धा, मैं निकल रहा हूँ, तुम भी वप्या आ जाना, देर मत करना, मुझे भी कुछ काम है तो मैं वो कर ले थी, है मातरानी, अब क्या करो, अब है के साथ देर हो गए, तु कहीं बात ना बिगड़ जाए, और डर इस बात का है कि अगर आरती को नहीं रोका तो, तु कुछ बढ़ा ना बिगड़ जाए, अब आप ही बताईए, क्या करो, कैसे इन दोनों को समालो, तुम जैसे लड़के लड़कियों से क्या मॉडलिंग का काम करवाते हों, यह में अच्छी से जानती है, आपके ओपर यह घंकी उनकी ना, सूत नहीं गड़ती, इस बात को थोड़ा प्यार से भी बोल सकती थी, तु मुझे क्या महारा जब अच्छे पड़िए, मेरे!